नमस्कार दोस्तों, हम सब खाना खाते हैं और हर दिन कम से कम चार पांच बार खाना खाते हैं, इतना कुछ ड्रिंक्स भी पीते हैं। बट एक बात याद रखिए, इन सबको प्रोसेस कौन करता है? एक करता है हमारा गट, हमारा स्टोमक, हमारा इंटेस्टीन, और इस प्रोसेसिंग में ये टॉक्सिक हो जाती है। मैं आपको आज बताने वाला हूँ क्या करें आप कि हमारे इंटेस्टीन को और स्टोमक को आप क्लीन रख सकें, डिटॉक्स कर सकते हैं। और इसके लिए मैं बारह चीज़ों आपको बताने वाला हूँ। बारह चीज़ आप कर सकते हैं अपने स्टोमक को हेल्दी रखने के लिए, स्टोमक का जो गैस, एसिडिटी, इंडाइजेशन, ये सब को रोकने के लिए। कोई कोई को वॉमिटिंग होती है, नौशिया होती है, उनको भी रोकने के लिए क्या क्या कर सकते हैं वो मैं आपको बताने वाला हूँ। पहला, आपको बहुत सारा पानी पीना चाहिए। आठ ग्लास पानी सारा दिन अगर आप लेते हैं तो आपको गट को हेल्दी रखने में बहुत मदद मिलता है। आपको मालूम है इसमें लिक्विड होने से ये जल्दी जल्दी साफ भी करता है, सफाई का काम करता है। एक काम और कर सकते हैं, अगर आपको हाई ब्लड प्रेशर नहीं है तो आप रॉक सॉल्ट, जिसको सेंधा नमक बोलते हैं, थोड़ा सा गर्म पानी में डाल के उसको आप अगर ड्रिंक करते हैं तो ये आपके इंटेस्टीन को क्लीन करता है और ये बहुत काम का चीज़ है। फाइबर आपको मालूम है, अगर हमारे खाने में फाइबर ज़्यादा होता है तो गट को हेल्दी रखना में बहुत मदद मिलता है। फाइबर कहाँ पे मिलता है? जितने तरह के फ्रूट्स है, सलाद्स है, वो सब बहुत फाइबर देने वाला चीज़ें हैं। तो आप कोशिश करिए प्रोसेस फूड के जगह हाई रिच फाइबर जो फूड है उनको ज़्यादा लेने का कोशिश करिए। चौथा चीज़ जो है वो है लेमन और हनी। नींबू का पानी में थोड़ा सा शहद डाल के अगर आप ले सकते हैं एक दिन में एक बार, तो ये स्टोमक को बहुत क्लीन करता है, स्टोमक को हेल्दी रखता है। ये मॉर्निंग में आप रखिए इसको ज़रूर। दिन में आप और चीज़ें ले सकते हैं, जैसे कोई भी जूस, फ्रेश जूस हो या स्मूदीज़ हो जो जिसमें एलोवेरा भी डाल सकते हैं, एप्पल का बना सकते हैं, वेजिटेबल जूसेस बना सकते हैं। ये सब हमारे इंटेस्टीन को क्लीन करता है, इंटेस्टीन की मूवमेंट बढ़ाता है। छठा चीज़ आप जो ले सकते हैं वो है हर्बल चाय। हर्बल चाय आजकल हर्ब्स बहुत सारी हैं, तुलसी की चाय मिलती हैं और इतने सारे हर्ब्स हैं, कोई का भी हर्बल चाय आप लेने का कोशिश कीजिए, वो बहुत काम की चीज़ है। अच्छा, अदरक का पानी आप अगर पी सकते हैं हर दिन थोड़ा सा, तो वो आपकी इंटेस्टीन की इन्फ्लामेशन को कम करता है, ब्लड प्रेशर कंट्रोल करता है, कैंसर को प्रिवेंट करता है। तो ये अदरक आप ज़रूर लीजिए, गर्म पानी में थोड़ा सा अदरक को बॉईल करके ले सकते हैं। एक और चीज़ आपको करना पड़ेगा कि आप हर वक्त कोशिश करिए कि बहुत सारा स्टार्च लें। स्टार्च कहाँ पे आती है? आलू में आती है, राइस में आती है, लेग्यूम्स में आता है। तो ये स्टार्च आपके स्टमक को हेल्दी रखता है, इंटेस्टीन को हेल्दी रखता है। स्टार्च ज़्यादा खाने की कोशिश करिए। प्रोबायोटिक, ये नौवां नंबर है। प्रोबायोटिक कौन सी चीज़ें होती है? दही। दही बहुत इंपॉर्टेंट है और आजकल योगर्ट मिलता है दही के बदले, वो आप ज़रूर लीजिए। इसमें एक एप्पल सीडर विनेगर भी आप ले सकते हो, वो भी एक प्रोबायोटिक माना जाता है। इसमें बैक्टीरिया होती है जो हेल्दी बैक्टीरिया होता है वो उसमें जाती है हमारे इंटेस्टीन में और इंटेस्टीन को हेल्दी रखती है। फास्टिंग एक ऐसी चीज़ है जो आप ज़रूर करें। महीने में एक दिन फास्टिंग करें या दो दिन करेंगे तो आपके इंटेस्टीन को रेस्ट मिलता है, आपको इंटेस्टीन को हेल्दी रखने में मदद मिलता है। पिपरमिंट भी बहुत काम करती है, अगर स्पेशली जिसको पेट में दर्द वगैरह होती है तो आप थोड़ा सा पिपरमिंट भी ले सकते हैं। लोगों को आगे आपने देखा होगा पान में पिपरमिंट डालते हैं, आप पिपरमिंट का पानी भी पी सकते हैं। और एक हींग का इस्तेमाल भी आप कर सकते हैं। हींग भी हमारे इंटेस्टीन को क्लीन रखता है। थोड़ा सा हींग का पाउडर अगर आप पानी में मिला के पीते हैं वो भी ले सकते हैं और खाने में भी हींग ऐड कर सकते हैं। तो दोस्तों ये बारह चीज़ें आप याद रखिए आपके इंटेस्टीन को हेल्दी रखने के लिए, स्टमक को क्लींस रखने के लिए और डिटॉक्सीफाई करने के लिए। आज के लिए यहीं पर विदा लेता हूँ। मेरा नाम डॉक्टर bimal chhajer है। heart का ट्रीटमेंट करते हैं हम लोग बिना bypass, बिना angioplasty. हमारे वेबसाइट में जाइए और हमें आपको कंसल्ट करना हो तो आप हमारे वेबसाइट में जाके हमें कंसल्ट के लिए भी हमारा अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। Thank you so much.